Hello everyone, welcome to iQuanta. हम बात करने वाले हैं भारत के एक और कीर्तिमान की। बहुत बड़ा अचीवमेंट है हमारे देश के लिए कि हमने बना लिया है देश का सबसे लॉन्गेस्ट सी ब्रिज। जी हाँ, लगभग 22 किलोमीटर लंबा ब्रिज बना है दोस्तों, जो आपका देश का सबसे बड़ा अब तक का सी ब्रिज माना गया है। ठीक है, तो इसके बारे में हम बात करेंगे। और सबसे बड़ी बात ये करने वाले हैं कि जिसके सफ़र में, जिस चीज़ के लिए हमें दो-दो घंटे सफ़र करना पड़ता था, देखा जाए तो आपकी मुंबई से नवी मुंबई के बीच लगभग दो घंटे का सफ़र हुआ करता था, अब वो सिमट के सिर्फ और सिर्फ पंद्रह मिनट में आप पूरा कर सकते हैं। तो सोचिए समय की कितनी बचत हो रही है। और इस समय को बचाने के लिए, जो समय की बचत होगी तो इसकी भरपाई भी आपको करनी होगी, क्योंकि जो टैक्स वगैरह आपको पे करना होगा इस ब्रिज से गुजरते वक्त, वो भी थोड़ा जेब पर भारी पड़ेगा। खैर कोई नहीं, कि उसके उपलक्ष्य में देखा जाए तो उनके लिए तो कोई दिक्कत नहीं होगी जिसका बिजनेस वगैरह है, जिसके पास पैसे हैं, लेकिन एक आम आदमी के लिए एक बार सोचने वाली बात होगी, क्योंकि आप देखोगे एक बार में अगर आप जाओगे तो ढाई सौ तीन सौ रुपये आने जाने का, साढ़े छः सौ रुपये पर डे के हिसाब से है महीने भर का। अगर आप पास बनवाते हैं तो साढ़े बारह हज़ार रुपये, और साल का अगर <laughs> एवरेज लगाते हैं तो डेढ़ लाख के आसपास आपको पे करना पड़ेगा। तो आम आदमी के लिए थोड़ा दिक्कत हो सकती है, लेकिन हाँ, जिसका बिजनेस है, जिनके पैसे हैं, तो भाई समुद्र में से एक लोटा पानी निकाल लो, क्या फ़र्क पड़ता है। तो ये थोड़ा अब फैसिलिटी है, सुविधा है, तो टैक्स भी है। टैक्स की स्थिति हमारे यहाँ तो आपको पता ही है कि हर एक चीज़ में हमें टैक्स देना ही पड़ता है। तो इसी वजह से देखिए हमारे यहाँ पे बिजनेसमैन या जो जिनकी स्थिति थोड़ी अच्छी हो जाती, बेहतर हो जाती है, तो कितने लोग तो देश ही छोड़ देते, भैया टैक्स के चक्कर से फंसने से अच्छा बाहर ये स्थिति नहीं होती, इतना ज़्यादा टैक्स वगैरह पे करना पड़ता अलग कंट्रीज़ वगैरह में, तो ये भी थोड़ा डिमेरिट है। खैर कोई नहीं, बात करेंगे इसी ब्रिज के बारे में जो बहुत कई सालों से एक देखा जाए तो आपका पेंडिंग था ये कि हम एक टाइम को कम करने के लिए मुंबई टू नवी मुंबई को जोड़ने की कोशिश करेंगे। इसमें बहुत बड़ा योगदान आपका जाता है। जो शिंजो अबे, जो आपके जापान के प्राइम मिनिस्टर थे, उनका भी बहुत बड़ा विज़न था मोदी जी के साथ साथ, ठीक है, तो उन्होंने बहुत बड़ा योगदान दिया। जापान ने लोन वगैरह दिया, उसमें कम से कम अट्ठारह हज़ार करोड़ रुपए लगे हैं इसमें, जिसमें पंद्रह हज़ार के आसपास, पंद्रह हज़ार करोड़ के आसपास जापान ने इसमें इन्वेस्ट किया, लोन वगैरह दिया है, ठीक है। तो ये भी बहुत बड़ी काबिल तारीफ़ है उनकी। जब आए थे शिंजो अबे यहाँ पे, उन्होंने देखा और इसको मोदी जी से कहा कि आप इस अपने विज़न को ज़रूर पूरा कीजिए, हमारी तरफ से जितना हो सकेगा हम योगदान देंगे। तो फाइनली बीच में काम भी इसका थोड़ा हल्का हुआ था। 2016 में मोदी जी ने शुभारंभ कर दिया था, स्टोन वगैरह रख के शिलान्यास वगैरह इसका कर दिया था, लेकिन बीच में थोड़ा डाउन देखने को मिला था, पूरा होगा या नहीं, ठंडे बस्ते में जा चुका था। लेकिन फिर सफ़र शुरू हुआ बनाने का और 24 घंटे यहाँ पे काम किया गया, तीन तीन शिफ्ट में काम किया गया मजदूरों के द्वारा। हम कम से कम जहाँ पे देखेंगे तो सोलह हज़ार सत्रह हज़ार आपके लेबर मजदूर वगैरह यहाँ पे लगे। पंद्रह सौ से ज़्यादा इंजीनियर्स ने इसमें पार्टिसिपेट किया, काम किया। तो बहुत बड़ा प्रोजेक्ट है। इसमें आप देखेंगे अभी कितने लाख टन सीमेंट लगे, मीट्रिक टन, लाख मीट्रिक टन इसमें सीमेंट लगे हैं, स्टील लगे हैं, AIFFEL TOWER सत्रह अट्ठारह गुना ज़्यादा लगा हुआ। तो बहुत बड़ा प्रोजेक्ट था, फाइनली तैयार हुआ और मोदी जी ने इसको देश को समर्पित किया। तो इसी के बारे में थोड़ा फैक्ट्स वगैरह भी जानेंगे और इस अचीवमेंट को हम सराहेंगे भी कि देश की इतनी बड़ी उपलब्धि है। तो आप देख ही रहे हैं यहाँ पर भी कितना लंबा, लगभग ये आपका 21.8 किलोमीटर है, जो लगभग 16 किलोमीटर समुद्र पे बना हुआ है और बाकी के आपके लैंड पे है। टोटल इसकी आपकी जो दूरी है 22 किलोमीटर के आसपास है। दो घंटे का सफ़र हम 15-20 मिनट में तय कर लेंगे, और क्या चाहिए, ठीक है। तो मोदी जी ने इसको समर्पित किया, नई टेक्नोलॉजीज़ के साथ पूरा बना हुआ है। कहा जाता है कि 100 साल तक हिलने वाला नहीं है और सबसे बड़ी चीज़ भूकंप विरोधी भी है, ठीक है। मतलब अर्थक्वेक वगैरह भी आ जाए तो इसको हिला नहीं सकता। देख रहे हैं जो आपसे कह रहा था, 1.77 लाख मीट्रिक टन ऑफ स्टील इसमें लगाए गए हैं, 5 लाख मीट्रिक टन इसमें सीमेंट लगा है। अब समझ लो कितनी बोरी सीमेंट <laughs> लगा होगा इसमें, ठीक है। और यहाँ पे आप देख सकते हैं दुनिया का 12वां सबसे बड़ा सी ब्रिज है, twelfth longest sea bridge in the world, ठीक है। अपने यहाँ का तो सबसे लंबा है। इसके पहले आप आसाम में था जो आपका लगभग 9 किलोमीटर था, अब उसका भी रिकॉर्ड टूट गया है और 18,000 करोड़ के आसपास यहाँ पे इन्वेस्ट हुआ, 17,800 करोड़, ठीक है। तो 18,000 करोड़ के आसपास इन्वेस्ट हुआ है। 6 लेन है, ठीक है ना, 6 लेन है, 3 जाने का 3 आने का, 21.8 किलोमीटर का है टोटल, देखा जाए एग्जैक्ट तो वही लगभग 22 किलोमीटर, ठीक है। और ऐसा एक्सपेक्ट किया जा रहा है कि लगभग 70,000 गाड़ियां दिन भर यहाँ से गुजरेंगी, ठीक है। तो उसी हिसाब से देखिए आपका टैक्स भी है और सारी सुविधाएं भी हैं। और क्या-क्या नहीं, कौन-कौन सी गाड़ियां, अब ऐसा नहीं कि <laughs> साइकिल मोटरसाइकिल वालों के लिए कोई जगह नहीं वहाँ पे, ये मत सोचना कि आज से हम 15 मिनट में पहुँच जाएंगे, 2 घंटे का सफ़र इधर से उधर, ठीक है, वो सब अलाउ नहीं है, ठीक है। तो और कहाँ से कहाँ तक देखिए आपका जोड़ा, between south Mumbai to new या नवी मुंबई जिसको कहा जाता है, ठीक है। जवाहरलाल नेहरू जो आपका पोर्ट है, न्हावा शेवा जिसको कहा जाता है, तो उससे भी कनेक्टिविटी इसकी रहेगी, मुंबई इंटरनेशनल एयरपोर्ट से कनेक्टिविटी रहेगी, तो ये सब काफ़ी बेहतर हो गया, ठीक है। समय भाई सबसे कीमती है, अगर वो बच रहा है तो कुछ पैसे अगर आपको देने पड़ रहे हैं तो अब अगर आप उस 2 घंटे बचा के आप 2000 10,000 कमा ले रहे हो तो ठीक है, पाँच छः सौ कोई बड़ी बात नहीं है, ठीक है। और सबसे बड़ी बात है कि आप मेंटली एग्जॉस्ट नहीं होगे, फिजिकली एग्जॉस्ट नहीं होगे। सफ़र में बहुत परेशानियां, ट्रैफिक वगैरह आप देख ही सकते हैं कितनी दिक्कतें होती हैं।
तो बात ये क्लियर हो जाती है कि अगर आप सोच रहे हैं चलो आज बाइक से नाप देते हैं 22 किलोमीटर देखते 15 मिनट में होता है, तो क्या संभव है? नहीं, बाइक वगैरह भी अलाउड नहीं। पहले देख लेते हैं अलाउ क्या क्या है, इस पर क्या क्या जा सकते हैं। स्पीड आपकी जो लिमिट वगैरह भी है 100 किलोमीटर पर आवर होनी चाहिए, ये भी ध्यान रखना चाहिए। पहले इसका नाम यही हुआ करता था, ठीक है, मुंबई ट्रांस हार्बर लिंक। अब इसका देख लिया जाए तो ऑफिशियली नेम ATAL SETU रख दिया गया है अटल बिहारी वाजपेयी जी के नाम से, ठीक है। मैक्सिमम स्पीड जैसे कार वगैरह, taxi, light motor vehicles, mini bus वगैरह हैं, ठीक है, इनकी स्पीड 100 किलोमीटर पर आवर होगा। ये सब अलाउ होंगी चलने के लिए यहाँ पर, ठीक है। और ये सब आपको ध्यान देना होगा अगर आप यहाँ से गुजर रहे हैं, ठीक है। फिर उसके बाद क्या-क्या नहीं यहाँ पे वर्जित हैं, नहीं ले जा सकते आप, तो बिल्कुल भी नहीं। मोटर बाइक हो गया, ऑटो रिक्शा हो गया, ट्रैक्टर वगैरह हो गया, पता चला कि आप बढ़िया से बोस का वो लगा लिए, स्पीकर वगैरह लगा लिए, गाना लगाते हुए चल दिए ट्रैक्टर से, तो पकड़े जाएंगे, तो अलाउ ही नहीं है तो पकड़े क्या जाएंगे, ठीक है। और क्या-क्या है यहाँ पे, हाँ, there will be, there will also will be no entry for vehicles like motorcycle वगैरह, देखिए बिल्कुल भी नहीं है, ठीक है। थ्री व्हीलर्स भी नहीं है, animal drawn vehicles, slow moving vehicles, ये सब पूरी तरीके से क्या है, वर्जित है, ठीक है। और तो ये आपको ध्यान में रखना है क्या अलाउ है क्या नहीं है, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे आप देख सकते हैं जिसकी बात मैं कर रहा था, टैक्स वगैरह की, ठीक है। टैक्स वगैरह काफ़ी भारी आपके जेब पे भारी पड़ सकता है। मंथली अगर आप यहाँ पे पास बनवाते हैं तो 12,500 का प्लान आपको लेना पड़ेगा मंथली पास। फिर उसके ये तो आपका कार वगैरह के लिए, उसी तरीके से सबका डिवाइड है। यहाँ पे देख रहे हैं बस टू एक्सल वाले ट्रक वगैरह जो हैं उनका महीने भर का 41,500 का, जो बड़ी बड़ा बड़े बड़े ट्रक वगैरह हैं उनका तो देख रहे हैं 79,000। खैर ये उन्हीं के लिए होगा जो बड़े बिजनेसमैन वगैरह हैं, इनका अक्सर आना जाना, भाई सामान लार्ज लेवल पहुंचाना है तो लार्ज लेवल पे उनका रेवेन्यू भी जनरेट होगा, तो भारी नहीं पड़ेगा। लेकिन हाँ देखा जाए तो सबके लिए जो सामान्य है तो उनके लिए तो भारी रहेगा ही, ठीक है। तो ये सब स्थिति यहाँ पे बन रही है। लेकिन सबसे बड़ी बात है जो बहुत बड़ा सपना था, बहुत बड़ा अचीवमेंट हमने हासिल किया है इस ATAL SETU के माध्यम से। इससे इकॉनमी भी काफ़ी बेहतरीन पार्टिसिपेशन होगा। देखो यहाँ पे लोगों का पार्टिसिपेशन आना जाना होगा, ठीक है। फिर समय की बचत होगी, ये सबसे बड़ा रीज़न है। और समय की जब बचत होगी तो चाहे बिजनेसमैन हो, चाहे आम इंसान हो, मिडिल क्लास हो, अपर मिडिल क्लास, मतलब कोई भी जॉब वाला हो, तो उसके लिए भी बहुत ही ज़्यादा आसानी रहेगी, आने जाने के लिए दिक्कतें नहीं होंगी। सबसे बड़ी चीज़ तो ये है ट्रैफिक जाम से मुक्ति मिलेगी, जो काफ़ी घूम के जाना पड़ता था, ऊपर से ट्रैफिक से गुजरना पड़ता था, तो ये सब सुविधाएं मिलेंगी और देश को एक नया कीर्तिमान मिला है। तो इसके लिए भी ढेर सारी बधाई आप सभी लोगों को। इसी तरीके से हम आगे बढ़ रहे हैं और 2047 का जो हमारा सपना है विकसित भारत बनने का, वो भी ज़रूर पूरा होगा। इसी तरीके से हर एक सेक्टर में हम बेहतर प्रयास करते रहेंगे, अपने स्किल को बढ़ाते रहेंगे, तो वो दिन दूर नहीं जब हमारा और सभी का सपना पूरा होगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, नेक्स्ट सेशन में कुछ नए अपडेट्स के साथ। बाकी चैनल्स को सब्सक्राइब करके रखिए, शेयर करते रहिए और बने रहिए iquanta के साथ। बैक टू बैक आपके कई सारे कोर्सेस आ रहे हैं, प्रीलिम्स का कोर्सेस आ रहे हैं, मेंस के कोर्सेस आ रहे हैं। iquanta कई सारे वर्टिकल्स में लॉन्च होने वाला है और कीर्तिमान स्थापित करने वाला है। मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में, तब तक के लिए bye bye, take care to all of you, good luck.